हीमोग्लोबिन हमारे शरीर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हीमोग्लोबिन रक्त में मौजूद एक प्रोटीन होता है जो ऑक्सीजन को साथ में लेके फेफड़ों से शरीर के बाकी हिस्सों तक ले जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड को पुनः फिर से फेफड़ों तक पहुंचाने का काम करता है। आपके शरीर में अगर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाए, बहुत बार हम लोगों से सुनते हैं कि हमारे शरीर में खून कम हो गया है, तो अगर आपके शरीर में खून की कमी हो जाए तो इससे आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस हो सकती है, काम करने में आपका मन नहीं लगेगा, आप खुद को कमज़ोर फील करेंगे, जो एनर्जी रहनी चाहिए शरीर में वो कम हो जाएगी, आपकी बैटरी जल्दी डिस्चार्ज होने लगेगी। कुछ लोगों को सांस फूलने की भी शिकायत हो जाती है, थोड़ा सा एक्सर्शन कर लिए, थोड़ा सा काम कर लिए कि वो लोग थक जाते हैं। कुछ लोगों को सिरदर्द होता है और सिरदर्द में भी उन्हें पता ही नहीं चलता है कि ये सिरदर्द उनके शरीर में खून की जो कमी है, जो हीमोग्लोबिन का लेवल उनके शरीर में कम हुआ है, उसी की वजह से हो रहा है। कुछ लोगों को चक्कर आने लगते हैं या फिर कुछ लोगों की स्किन भी डल हो जाती है और काफ़ी ऐसे इस तरह के लक्षण दिखते हैं जब आपके शरीर में खून की कमी होती है। तो क्या है वो ज़बरदस्त उपाय, वो कौन सा ऐसा जूस है जिसे अगर आप रेगुलरली पिएंगे, कुछ दिनों तक अगर इसका इस्तेमाल आप करेंगे तो आपका खून ज़बरदस्त तरीके से, जादू की तरीके से बढ़ेगा। आज मैं आपको एक ऐसे ज़बरदस्त जादुई जूस के बारे में बताने वाला हूं जो बहुत ही आसान है, इजीली आप इसे अपने घर पे बना सकते हैं और अपने शरीर में हीमोग्लोबिन की जो लेवल है सिर्फ कुछ ही दिनों में बढ़ा भी सकते हैं। सो क्या आप इस जूस के बारे में जानना चाहेंगे? तो क्या आप इस आसान रेसिपी को सीखना चाहेंगे, जानना चाहेंगे जो बहुत ही आसान है, घर पर ही बना सकते हैं और जिससे डेफिनेटली आपके खून की लेवल जो है, आपकी हीमोग्लोबिन की लेवल बढ़ने वाली है। सो आइए मेरे साथ जानते हैं इस ज़बरदस्त रेसिपी के बारे में। लेकिन सबसे पहला काम कीजिए, नीचे बटन है, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री है, लेकिन इससे मेरे नए और अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सकेंगे। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका डॉक्टर tongase होमिओपॅथी में। खून बढ़ाने के लिए लोग क्या क्या नहीं करते, बहुत सारे उपाय करते हैं और जैसे मैंने शुरुआत में ही बताया, अगर खून की कमी हो जाए तो काफ़ी तकलीफें आपको हो सकती है, आपके अंदर जो एनर्जी है वो कम हो सकती है। सो ये जूस आप बहुत आसानी से घर पे बना सकते हैं, इसे पी सकते हैं। आपके घर में भी अगर किसी को समस्या है खून कम होने की, तो उनके लिए भी संजीवनी बूटी की तरह ये उपाय आपके लाइफ में काम करने वाला है। तो कैसे इसे बनाना है, चलिए जानते हैं। इस जूस से आपके खून की लेवल तो ज़रूर बढ़ेगी, आपके शरीर में खून बढ़ेगा, लेकिन दो ज़बरदस्त चीज़ें भी इससे होती है। सबसे पहले तो ये बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान। इसके जो इंग्रेडिएंट्स है आपके डेली लाइफ के इंग्रेडिएंट्स है, ईजीली आपको आपके किचन में मिल जाएंगे, सभी चीज़ें आपको ईजीली अवेलेबल है।
और दूसरी इसकी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके पैसे की भी बचत होती है, क्योंकि इतने सिंपल से और इतने आसानी से मिलने वाली ये इंग्रेडिएंट्स है जिनकी मदद से इस जूस को आप बना सकते हैं। ज़रूरत है तो सिर्फ आपके एक डिसीजन की कि यस, मेरे लिए ये फ़ायदे का है और मैं इसे रेगुलरली पीने वाला हूँ। सो कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स इस जूस में आपको लगने वाले हैं, कौन कौन से वो चमत्कारी इंग्रेडिएंट्स है जो बहुत ही आसानी से तो अवेलेबल है लेकिन इनका बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है। सो पहला इंग्रेडिएंट है चुकंदर, जिसे हम कहते हैं बीट रूट। आसानी से मिल जाता है, बहुत सस्ता भी है, लेकिन बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। खून की तरह लाल दिखता है और इसीलिए खून बढ़ जाता है, ऐसे तो हम कहते ही है, लेकिन इसके अंदर होता है आयरन, जो की कंपोनेंट है इस चुकंदर का। इस आयरन की वजह से ही आपके ब्लड में प्रोडक्शन ऑफ haemoglobin, जिसे हम कहते हैं खून बढ़ने की जो प्रक्रिया है, वो शुरू हो जाती है। जी हाँ, haemoglobin के उत्पादन में मुख्य रूप से ये शामिल होता है। इसमें फोलेट भी होता है, इसमें विटामिन सी भी होता है, जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है, बहुत ही हेल्थ बेनिफिशियल है। इजीली हमें दिखता है लेकिन बहुत पसंद नहीं करते हम लोग इसे, खाने में बहुत टेस्टी नहीं है, इसीलिए लोग इसे अवॉइड करते हैं। कुछ लोग इसे पसंद नहीं करते, लेकिन इसका जूस तो आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, ईजीली बना सकते हैं। तो आज के बाद याद रखिए, चुकंदर की तरफ थोड़ी प्यार भरी नज़रों से देखिए, इसे घर ले आइए, क्योंकि आपके खून को बढ़ाने के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण कंपोनेंट है। चलिए अब जानते हैं दूसरे महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट के बारे में, जिसे हम कहते हैं अनार, या फिर हम इसे कहते हैं पोमीग्रेनेट। ये भी आसानी से हमें मिल जाता है। ये बहुत ही अच्छा स्रोत होता है विटामिन सी का। जी हाँ, आपके शरीर में आपने आयरन तो ले लिया, लेकिन अगर आपने विटामिन सी नहीं लिया तो भी आपके लिए जितना फ़ायदा होना चाहिए उतना नहीं होगा, क्योंकि बॉडी में, शरीर में आयरन के एब्जॉर्प्शन होने के लिए विटामिन सी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आपने एक तरफ से चुकंदर ले लिया, लेकिन पोमीग्रेनेट अगर नहीं लिया तो एब्जॉर्प्शन जितना होना चाहिए उतना नहीं होगा। और इसीलिए दूसरा कंपोनेंट, दूसरा जो मैजिकल कंपोनेंट है वो भी बहुत ज़रूरी है। पोमीग्रेनेट आपने लेना है। इसमें विटामिन B9 होता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। और दूसरी बात, आपके जूस को थोड़ा स्वीटनर की तरह भी ये काम करेगा, उसकी टेस्ट भी इसकी वजह से अच्छी हो जाएगी। अब जानते हैं हमारे जूस के तीसरे महत्वपूर्ण कंपोनेंट के बारे में। यहाँ पर हम ले सकते हैं लेमन, यानी कि नींबू या फिर आंवला, जो भी आपको अवेलेबल हो। अभी आंवले का सीजन है तो आप आंवला भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आंवला अवेलेबल नहीं है तो इसकी जगह पर आप लेमन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। विटामिन सी और साइट्रिक एसिड से भरपूर होता है लेमन, जिसकी वजह से इंप्रूव करता है सोलेबिलिटी ऑफ आयरन को।
और उसी तरह से आंवला भी बहुत ही मैजिकल फ्रूट हम इसे कहते हैं, जो आयरन का बहुत ही रिच सोर्स होता है और साथ ही आपके शरीर को बहुत सारे बीमारियों से दूर रखने का, बीमारियों से बचाने का भी ये काम करता है। उसी तरह से डिटॉक्स करने का काम भी ये करता है। सो आपके बॉडी को भी डिटॉक्स करेगा, विटामिन सी भी इससे आपको मिलेगा, फायदा ही फायदा होगा। अब समझते हैं चौथे इंग्रेडिएंट के बारे में जो बहुत ही आसानी से मिल जाता है और वो है कैरेट यानी कि गाजर। जी हाँ, गाजर में बीटा कैरोटीन नाम के कुछ कंपाउंड्स पाए जाते हैं जो कि आपके शरीर के अंदर जाकर विटामिन ए में कन्वर्ट हो जाते हैं और हमारी बॉडी में रेड ब्लड सेल्स जो है उनको बनाने के लिए, साथ ही उनको स्वस्थ रखने के लिए, उनके स्वस्थ रखरखाव के लिए भी बहुत आवश्यक होते हैं। और इसीलिए गाजर खाने से भी हमारे शरीर में नया खून बनने लगता है और इसीलिए हमारे जूस में ये चौथा इंग्रेडिएंट भी महत्वपूर्ण है। अब समझते हैं पांचवें इंग्रेडिएंट के बारे में जो रोज़ाना आपके किचन में होता ही है और ये है जिंजर यानी कि अदरक। जी हाँ, अदरक में काफ़ी पोषक तत्व होते हैं जो हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाने में भी मदद करते हैं। अब इसे बनाना कैसे है, इसके विधि के बारे में भी समझते हैं और इसे कैसे लेना है, कब लेना है, ये जानना भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। सो अब समझते हैं इसे बनाना कैसे। आपको क्या करना है, एक मीडियम साइज का चुकंदर लेना है। 200 ग्राम के आसपास उसका वजन रहता है, तो उतने साइज का एक चुकंदर आपको लेना है। उसको छोटे छोटे पीसेस में काट कर आपको बाजू में रख देना है। एक छोटा अनार आप ले सकते हैं या फिर इसे काट कर आधा, अगर बड़ा अनार है तो उसे काट कर आधा भी आप ले सकते हैं। अप्रॉक्सीमेटली 100 ग्राम के आसपास उसमें से दाने आपको निकालने हैं। गाजर के भी कुछ टुकड़े करके आपको रख लेने हैं। आंवले को भी काट करके आपको बाजू में रखना है। साथ ही अदरक का टुकड़ा जो है उसे भी कुछ पीसेस में कट करके आपको रख लेना है। अब लेंगे आप एक ब्लेंडर। इन सभी चीज़ों को ब्लेंडर में डालना है, अच्छी तरीके से इसे ब्लेंड आपको करना है ताकि सभी चीज़ें अच्छी तरीके से पीस जाए और इनका एक जूस बन जाए। तो लीजिए, आपका खून बढ़ाने वाला जूस तैयार हो गया। लेकिन यहाँ पर कुछ लोग बोलेंगे डॉक्टर साहब इसे तो छानना भी पड़ेगा। तो यहाँ पे दो तरीके से आप इसे पी सकते हैं। अगर आप इसे ऐसे ही पिएंगे तो सोने पे सुहागा, क्योंकि फाइबर्स भी आपको मिलेंगे। लेकिन अगर इसकी टेस्ट ऐसे आप नहीं ले सकते या गाढ़ा अगर काफ़ी हो जाता है तो आप पतले कपड़े से इसे छान सकते हैं और छानने के बाद जो जूस निकलेगा उसे आप पी सकते हैं। और ये जो फाइबर बचते हैं इसे आप आटे में मिक्स करके, आटे में डाल के रोटी बनाते वक्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सो फाइबर्स भी आपके पेट में जाएंगे और जूस भी आपको मिलेगा। तो इसी तरह से जूस का भी फायदा आप ले सकते हैं और फाइबर्स को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि इस जूस को पीने का सबसे बेस्ट टाइम कौन सा है।
तो इसका सबसे बेस्ट टाइम, सबसे अच्छा टाइम होता है सुबह का। अगर आप सुबह इसे पिएंगे तो आप एनर्जेटिक फील करेंगे, आपका पेट भी थोड़ा सा भरा भरा सा आपको फील होगा और जिसकी वजह से ऑटोमेटिकली आपका डाइट भी कंट्रोल में आ जाएगा, आपका वेट भी कंट्रोल में आ जाएगा। सो खून भी बढ़ेगा और वजन भी कम हो जाएगा, डबल बेनिफिट आपको मिल सकता है। अब अगर आप नाश्ते के बाद भी इसे पीना चाहते हैं तो नाश्ते और लंच के बीच में भी आप इसे पी सकते हैं, इसमें भी आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट इसका मिलेगा। साथ ही अगर आप वर्कआउट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं तो उसके बाद में भी एनर्जी ड्रिंक करके आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ़ायदा आपको इससे मिलने वाला है। लेकिन यहाँ पे याद एक बात आपने रखनी चाहिए, रात को इसे नहीं पीना चाहिए, इसे रात के वक्त पीना अवॉइड कीजिए। साथ ही अगर आपको डायबिटीज़ है या और कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर की सलाह भी आपने ज़रूर लेनी चाहिए। तो कब से आप इस जूस को पीना शुरू करने वाले हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों तक, फैमिली मेम्बर्स तक भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि इस नुस्खे का फ़ायदा वो भी ले सके। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद।